ये कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री एक्सरसाइज 7.1 का एक क्वेश्चन है कि determine if point A one five, B two three and C minus two minus eleven are collinear, यानी कि निर्धारित निर्धारित कीजिए कि क्या बिंदु ए जिसका कोऑर्डिनेट वन फाइव, बी जिसका कोऑर्डिनेट टू थ्री और सी जिसका coordinate minus two minus eleven है, ये collinear है या नहीं, यानी कि संरेखी है या नहीं। तो दोस्तों collinear का अर्थ होता है एक लाइन में, यानी कि एक सीधी रेखा में, यानी कि ये जो दिए गए हैं तीन बिंदु है, ए जिसका कोऑर्डिनेट वन फाइव है, बी जिसका कोऑर्डिनेट टू थ्री है और सी जिसका coordinate minus two minus eleven है, ये एक सीधी रेखा में है या नहीं। तो इसके लिए हम दोस्तों distanceformula यानी कि दूरी सूत्र का प्रयोग करेंगे और दूरी सूत्र का प्रयोग करके हम ये देखेंगे कि ए और बी की दूरी ए बी और बी और सी के बीच की दूरी बी सी तथा सी और ए के बीच की दूरी सी ओ को ज्ञात करेंगे और ये देखेंगे कि इन तीनों दूरी में से अगर कोई दो दूरी का योग तीसरी दूरी के बराबर है तो हम कह सकते हैं कि ये तीनों point A B C collinear है, यानी कि संरेखी है। यानी कि A B plus B C अगर सी ए के इक्वल्स टू है या B C plus C A equals to A B है या C A plus A B equals to B C है, तो यानी कि ए बी सी collinear है, और अगर नहीं है तो ए बी सी collinear नहीं है। तो चलिए दोस्तों निकालते हैं ए और बी के बीच की दूरी। तो ए बी इक्वल्स टू हो जाएगा under root one minus two का whole square plus five minus three का whole square, this equals to हो जाएगा माइनस वन का whole square under root plus minus two का होल स्क्वायर, ये बराबर हो जाएंगे अंडर रूट फाइव, जो कि लगभग बराबर हो जाते हैं टू पॉइंट टू फोर के। उसी तरह बी सी का जब हम वैल्यू कैलकुलेट करेंगे तो हो जाएगा under root minus two minus of minus two का whole square plus three minus of minus eleven का whole square, this equals to हो जाएंगे अंडर रूट फोर का स्क्वायर प्लस फोर्टीन का स्क्वायर, और ये इक्वल्स टू हो जाएगा under root sixteen plus one ninety six, this equals to under root two hundred one two, जो कि बराबर हो जाएंगे टू अंडर रूट फिफ्टी थ्री, जिसका लगभग वैल्यू जो आ जाएगा वो हो जाएगा फोर्टीन पॉइंट फाइव सिक्स। उसी तरह सी ए इक्वल्स टू हो जाएगा under root minus two minus one का whole square plus minus eleven minus five का whole square, this equals to हो जाएंगे थ्री का स्क्वायर प्लस सिक्सटीन का स्क्वायर, यानी कि माइनस जो है दोस्तों वो स्क्वायर में प्लस ही हो जाते हैं, इसीलिए मैंने यहाँ पे नहीं लिखा है।
इक्वल, और ये इसका वैल्यू हो जाएगा कि अंडर रूट 265, जो कि लगभग हो जाता है 16.278 के। अब यहाँ पे आप लोग दे-, देख सकते हैं दोस्तों कि ए बी का वैल्यू आया है 2.24, बी सी का वैल्यू आया है 14.56 और सी ए का वैल्यू आया है 16.27। अब 27 या 28। अब अगर आ-, आप अगर ए बी और बी सी का वैल्यू को आप जोड़ेंगे, यानी कि 2.24 और 14.56 को जोड़ेंगे तो ये इक्वल्स टू आ जाएंगे लगभग 16.70 और सी ए का वैल्यू जो है वो 16.27 के बराबर है, यानी कि A B plus B A C A के बराबर नहीं हुआ। इसी तरह से अगर आप B C plus C A करेंगे तो वो भी ए बी के बराबर नहीं होगा, क्योंकि बी सी और सी ए का वैल्यू ऑलरेडी 14 और 16 के आसपास में है और ए बी 2 के बराबर है, तो ये भी वैल्यू सूटेबल नहीं होगा, इसमें फिट नहीं होगा। और अगर सी ए और ए बी का जोड़ेंगे तो 2 और 16 है यहाँ पे, तो जो कि 18 के आसपास हो जाएगा, और जबकि बी सी का वैल्यू 14 के आसपास है तो वो भी वैल्यू सूटेबल नहीं होगा। यानी कि आपका जो ये तीनों कंडीशन है A B plus B C equals to C A या B C plus C A equals to A B या C A plus A B equals to B C, तीनों में से कोई भी कंडीशन यहाँ पे अप्लाई नहीं हो पाया या तीनों में से तीनों सही नहीं हुआ इस वैल्यू के लिए। यानी कि हम कह सकते हैं कि ये तीनों point A B C collinear यानी कि संरेखी नहीं है।